नमस्कार, मैं जयंती आप सभी को स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Gardening with Jayanti को। दोस्तों, आज मैं बात करूँगी मनी प्लांट्स और फिलोडेंड्रन्स के बारे में। मनी प्लांट्स को घर की साउथ ईस्ट दिशा में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। यह भी माना जाता है कि इस दिशा में मनी प्लांट लगाने से पॉजिटिव एनर्जी आती है। साइंस कहता है कि यह प्लांट एक बेहतरीन एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है, क्योंकि यह प्लांट रात को भी ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है, इसीलिए ये बेस्ट इंडोर प्लांट है। मनी प्लांट्स के साथ साथ फिलोडेंड्रन्स भी बढ़िया एयर प्यूरिफाइंग प्लांट्स है। बहुत सारे अच्छे अच्छे गुण के साथ साथ यह प्लांट दिखने में बहुत ही सुंदर है, खास करके इसके पत्तियां। आइए देखते हैं मेरे पास मनी प्लांट्स और फिलोडेंड्रन्स के क्या-क्या कलेक्शंस है। ये है गोल्डन पोथस, एक कॉमन मनी प्लांट है। इंडोर और आउटडोर में बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करता है। इसके ग्रीन ग्रीन पत्तियों में येलो कलर का वेरिएशंस है, बहुत ही सुंदर दिखता है। ये है एंजॉय पोथस, इसको मार्बल प्रिंस भी कहते हैं। इसके पत्तियां छोटे-छोटे हैं, ग्रीन और व्हाइट कलर के हैं। हैंगिंग बास्केट में ये प्लांट बहुत ही सुंदर दिखता है। मैं यहाँ मॉस स्टिक देकर प्लांट को लगाया हूँ। आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर दिख रहा है। ये है नियन पोथस, इसके पत्तियां ब्राइट ग्रीन कलर के हैं। कुछ कुछ पत्तियों में क्रीम कलर के वेरिएशंस है। दिखने में बहुत ही सुंदर है। मॉस स्टिक देकर लगाओ या हैंगिंग बास्केट में लगाओ, यह प्लांट बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखता है। आगे है फिलोडेंड्रन मिकन्स, इसको वेलवेट लीफ फिलोडेंड्रन भी कहते हैं। इसके पत्तियों को छूने से वेलवेट का फीलिंग आता है। पत्तियां भी परफेक्ट हार्ट शेप के हैं। पत्तियों का कलर बहुत ही प्यारा है, कुछ ग्रीन और ब्रॉन्ज कलर के कॉम्बिनेशंस है।
ये है हार्ट लीफ फिलोडेंड्रन। पत्तियां ग्रीन कलर के हैं और कोई वेरिएशंस नहीं है। पत्तियां परफेक्ट हार्ट शेप के हैं। आगे है नियन पोथोस। इसके खूबसूरत पत्तियां ब्राइट ग्रीन कलर के हैं। और ये है फिलोडेंड्रन ब्रासिल। इसके पत्तियां बहुत ही सुंदर है। डार्क ग्रीन पत्तियों के सेंटर से ही येलो कलर का एक पैटर्न है जो पत्तियों का सुंदरता को बढ़ा देता है। आइए देखते हैं हैंगिंग बास्केट में और क्या-क्या वेराइटीज है। ये है मॉन्स्टेरा आदानसोनी। इसको स्विस चीज प्लांट भी कहते हैं और फाइव होल प्लांट भी कहते हैं। इसके पत्तियां देखिए कितना सुंदर और यूनिक है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर दिख रहा है। ये है Manjula pothos, jewel of pothos family. इसके पत्तियों में डार्क ग्रीन, लाइट ग्रीन और व्हाइट स्ट्रिक्स हैं। हाईली वेरीगेटेड प्लांट है और पत्तियां बहुत ही सुंदर। और आगे एंजॉय पोथस। हैंगिंग बास्केट में एंजॉय पोथस बहुत ही प्यारा लगता है। और ये भी एंजॉय पोथस है लेकिन ग्रीन कलर का। और ये है मार्बल क्वीन पोथस। इसके पत्तियां देखिए व्हाइट और क्रीम कलर के वेरिएशंस है, बहुत ही सुंदर है। और आगे नियन पोथस। हैंगिंग बास्केट में नियन पोथस कितना सुंदर लग रहा है। और आगे फिर से मंजुला पोथस। और ये है फिलोडेंड्रन ब्रासिल। हैंगिंग बास्केट में भी ये प्लांट बहुत ही सुंदर लग रहा है।
और ये है एंजॉय पोथोस। पोथोस और फिलोडेंड्रन्स को चाहे हैंगिंग बास्केट में लगाओ, चाहे टेबल टॉप में रखो, चाहे मॉस बॉल देकर ग्रो करो, सब में यह प्लांट बहुत ही प्यारा लगता है। इसका केयर और मेंटेनेंस इतना इजी है कि इसको कहीं भी लगा सकते हैं। घर के एंट्रेंस में, बेडरूम में, लिविंग रूम में और बालकनी में भी लगा सकते हैं। ये प्लांट को ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट के साथ साथ वेल वेंटिलेटेड एरिया भी चाहिए, इसलिए मैंने पोथोस और फिलोडेंड्रन्स को बालकनी में रखा है। यह प्लांट मेरे बालकनी का खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। मैं आपको बता दूं कि हर पोथोस मनी प्लांट है, लेकिन फिलोडेंड्रन मनी प्लांट नहीं है। हमेशा फिलोडेंड्रन और पोथोस में हम एक कन्फ्यूजन रहता है। आइए इस कन्फ्यूजन को मैं दूर कर देती हूँ। फिलोडेंड्रन में लीफ को कवर करके एक सीथ होता है, ये देखिए सीथ, और यंग लीफ ब्रोंज कलर के होते हैं, यानी कि मैच्योर लीफ ग्रीन कलर और यंग लीफ ब्रोंज कलर। लेकिन मनी प्लांट में सारे लीफ एक ही कलर के होते हैं और यहाँ कोई सीथ नहीं होता है। इसी तरह फिलोडेंड्रन और मनी प्लांट को आप पहचान सकते हैं। अब बात करते हैं इसके मिट्टी के बारे में। पौधों को अच्छी तरह से बढ़ने के लिए न्यूट्रिशन से भरपूर वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए। मैं 40% गार्डन सॉइल के साथ 30% वर्मी कंपोस्ट, 30% कोकोपीट और 2 मुट्ठी नीम खली के पाउडर को मिलाकर सॉइल मिक्सचर तैयार करती हूँ। मनी प्लांट को बार-बार खाद देने की ज़रूरत नहीं होता है। अगर आप चाहते हैं तो 3 महीने में एक बार 2 मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट के साथ 1 स्पून सीवीड एक्सट्रैक्ट को मिलाकर पौधों को दे सकते हैं। अब बात करते हैं वाटरिंग के बारे में। पानी तब भी दें जब गमलों में मिट्टी का ऊपरी भाग सूखा दिखे, लेकिन हर रोज़ पौधों को मिस्टिंग ज़रूर करें। इससे पत्तियों में जो धूल मैल है वो साफ हो जाता है और पत्तियां हरा भरा दिखते हैं। पौधों को ज़्यादा पेस्ट अटैक नहीं होता है, फिर भी 7 दिन में एक बार नीम ऑयल पेस्टिसाइड का स्प्रे करने से पौधे हेल्दी रहते हैं।
प्रोपागेशन के बारे में बात करें तो यह पौधा कटिंग से बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर जाता है। दोस्तों, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे और एक नई वीडियो में और एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी Gardening.